हाय फ्रेंड्स, मैं parvinderkhari। फ्रेंड्स, आज की हमारी game Tata Steel Chess Blitz section की एक और बेहतरीन गेम है, रमेश बाबू Praggnanandhaa वर्सेस Harikrishna Pentala. मैं यहाँ शुरू कर रहा हूँ इस गेम को ई फोर के साथ। यहाँ रमेश बाबू Praggnanandhaa ने शुरू किया, Harikrishna ने यहाँ ई फाइव से रिस्पॉन्स दिया। Knight F three, knight C six, bishop C four, Italian game, then bishop आया सी फाइव स्क्वायर पर, C three, Giuoco piano, knight F six, then D three. Black ने भी अपने डी पॉन को आगे पुश किया डी सिक्स स्क्वायर पर, देन हुआ knight at B goes to D two, A five, then हुआ एच थ्री, एच सिक्स, नाइट आया एफ वन स्क्वायर पर, bishop A seven, then bishop आया ए थ्री स्क्वायर पर, bishop E six, then bishop C two, D five, E takes D five, queen takes D five, और व्हाइट ने यहाँ पे नाइट को जी थ्री स्क्वायर पर प्लेस किया। नाइट के जी थ्री स्क्वायर पर जाने के बाद माइट बी पॉसिबिलिटी है इस रिस्क को लिया जाए, लेकिन ब्लैक के पास चेस इंजन रिकमेंडेशन थी लॉन्ग साइड कैसल करने की। यहाँ से काफी इंटरेस्टिंग वेरिएशन निकल कर आते। व्हाइट यहाँ ऑब्वियस है शॉर्ट साइड ही कैसल करता, फर्दर ये गेम आगे बढ़ती, ब्लैक काफी तेज डेवलप कर जाता है यहाँ से इस गेम के। लेकिन यहाँ दोनों साइड्स ने टुवर्ड्स शॉर्ट साइड कैसल किया। Rook at F goes to E eight, rook E one square पर, रुक आया डी एट स्क्वायर पर, then bishop A three, bishop takes E three, rook takes E three, then queen D six, queen I D two square पर, देन नाइट आया डी फाइव स्क्वायर पर, रुक पर अटैक बना, वो गया वापस ई वन स्क्वायर पर, देन हुआ किंग एच एट, और इरादा ऑब्वियस है एफ वन को आगे पुश करो, परेशानियां खड़ी करना शुरू करो। वेल नाइट ई फोर, क्वीन पर अटैक बना, क्वीन गई एफ एट स्क्वायर पर, देन बिशप आया ए फोर स्क्वायर पर, और यहाँ किसी तरह की कुछ डिस्टर्बेंस आई मस्ट से क्रिएट करने की कोशिश है। तो यहाँ Harikrishna ने पहले अपने बिशप को लिया डी सेवन स्क्वायर पर, और जैसा मैं कहता हूँ कि टैक्टिकल फॉर्मेशन का बेस है अनडिफेंडेड पीस, यहाँ Praggnanandhaa का बिशप अनडिफेंडेड है और Praggnanandhaa ने अपने नाइट को वापस लिया जी थ्री स्क्वायर पर। नाइट एफ फोर काफी अग्रेसिव है, और जैसे मैंने कहा कि नाइट एक्स ई फाइव जैसा कोई मूव खेला जा सकता है, एडवांटेज लिया जा सकता है सेंटर पर, नहीं लिया जा सकता क्योंकि ब्लैक यहाँ पहले नाइट टेक्स एच थ्री वो भी चेक के साथ करेगा, नाइट एक्सचेंज होंगे और उसके बाद बिशप प्रॉब्लम्स तो रहेंगी यहाँ पर। इस तरह से अगर ये गेम आगे बढ़ती है तो डी फोर के ऑप्शन को पहले यहाँ Praggnanandhaa ने चुना, और डी फोर होने के बाद यहाँ एफ सिक्स खेला जा सकता था, शायद बेटर भी था, लेकिन knight x D four aggressive game, extra pawn जीतने की कोशिश, I say I don't think so. C takes D four, knight तो लिया, bishop takes A four, bishop metal exchange यहाँ इक्वल रहा, लेकिन नाइट टेक्स ई फाइव, एक एक्स्ट्रा पॉन मैं कहूंगा यहाँ जीतने का मौका फिलहाल Praggnanandhaa को मिला। वो कैसे? पहला अटैक है इस नाइट पर, वो गया ई सिक्स स्क्वायर पर, देन हुआ क्वीन टेक्स ए फाइव, बिशप पर प्रॉब्लम्स है, लेकिन पॉन एक्सचेंज को कंप्लीट करते हुए रुक टेक्स डी फोर किया, पॉन एक्सचेंज इक्वल रहा और बिशप पर भी डिफेंस हो गया। अटैक दोबारा उस बिशप पर बना बी थ्री स्क्वायर पर, और मेरे ख्याल से बिशप सी सिक्स, लेकिन ऐसा होने के बाद सी फाइल्स में पॉइंट डबल हो जाते हैं। वेल, यहाँ खेला गया पहले बी सिक्स, क्वीन पर अटैक बना, क्वीन को हटाओ, हम बिशप को अपने आप हटा लेंगे। क्वीन गई यहाँ से सी थ्री स्क्वायर पर, रुक पर थोड़ा बहुत प्रेशर है, बिशप गया बी फाइव स्क्वायर पर। और बिशप के बी फाइव स्क्वायर पर जाने के बाद फ्रेंड्स मेरे ख्याल से ए फोर की ऑप्शन अच्छी हो सकती थी, ऐसा मैं क्यों कह सकता हूँ। बिशप को हटाना पड़ता, उसके बाद यहाँ अगर आप देखें तो डी सेवन स्क्वायर पर कुछ चांसेस बन सकते थे। खैर वो बहुत लंबी गेम के बाद होता। पहले यहाँ नाइट एफ फाइव के ऑप्शन को Praggnanandhaa ने चुना, उन्होंने बहुत शार्प गेम खेली है, रुक पर अटैक बना है और रुक कहाँ जाए, इसको बचाना भी बहुत क्राफ्टली चाहिए था। क्वीन बी फोर अगर यहाँ किया जाता है तो आप देख सकते हैं एफ सेवन पॉन्स के साथ इश्यूज तो होंगे। Knight takes F seven check होगा, किंग जहां मर्जी लिया जाए, उसके बाद क्वीन एक्सचेंज होकर नाइट वापस आ चुका होगा। लेकिन यहाँ इस पॉइंट पर सरप्राइजिंगली Harikrishna ने रुक डी फाइव को चुना और उनके कैलकुलेशंस काफी हद तक ठीक है कि वे नाइट को हटाएंगे, वाइट के नाइट दोनों नाइट्स पर थोड़ा बहुत प्रेशर रहेगा तो गेम को डिक्टेट कर सकते हैं आने वाले समय में। लेकिन यहाँ मूव आया knight takes H six check का, और फ्रेंड्स ये कैलकुलेशन बहुत शार्प हो जाती है। क्यों? क्योंकि जी टेक्स एफ सिक्स का मतलब होगा knight G six double check forking king and queen, और क्वीन गंवानी पड़ जाएगी। तो यहाँ क्या किया जा सकता है? I must say knight D four. यहाँ क्वीन की फायरिंग लाइन को क्लोज करने के बारे में जरूर सोचना चाहिए था, लेकिन नाइट के जी फाइव स्क्वायर पर जाने से कुछ सॉल्व नहीं होता, बल्कि प्रॉब्लम्स बढ़ जाती है। अनडिफेंडेड पीस की अगर मैं बात करूं तो यहाँ ये रुक अनडिफेंडेड है। खैर नाइट एक्स एफ सेवन वो भी चेक के साथ, ऑब्वियस है knight x F seven work ही नहीं करने वाला because of knight G six check और फॉकिंग किंग एंड क्वीन। तो एक एक्स्ट्रा पॉन तो यहाँ Praggnanandhaa ले चुके हैं, फिलहाल चेक भी है, किंग यहाँ से गया जी एट स्क्वायर पर, देन हुआ नाइट एक्स जी फाइव, और यहाँ पर वाइट का नाइट बिल्कुल सिक्योर है। अगर एग्जैक्टली इस पॉइंट पर क्वीन को भी मूव किया जाएगा तो वाइट का नाइट और ज़्यादा स्ट्रांग पोजीशन में आ चुका होगा। तो यहाँ Harikrishna ने कोशिश की कि वो रुक को सी फाइव स्क्वायर पर ले जाकर पहले क्वीन पर अटैक बनाएंगे, क्वीन गई जी थ्री स्क्वायर पर, ऑल इज वेल. देन हुआ क्वीन एफ सिक्स, और क्वीन के एफ सिक्स स्क्वायर पर आने के बाद नाइट पर प्रेशर तो बनता है, लेकिन सॉल्यूशन सिंपल है, knight at E goes to F three यहाँ पहले वाइट ने किया। और ऐसा होने के बाद फ्रेंड्स Harikrishna एक मूव को बहुत बुरी तरह मिस कर गए। या तो यहाँ रुक एक्सचेंज करने चाहिए, तो रुक एक्सचेंज होने के बाद वाइट यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा एक चेक देता, उसकी डिफेंस के लिए क्वीन लग सकती थी, देन उसके बाद ओके रुक बीच में वापस आ जाता, वो भी प्रॉब्लम क्रिएट करता, वहाँ भी दिक्कतें हैं। यहाँ ब्लैक ने डिसाइड किया कि रुक एक्सचेंज ना करके अपने रुक को बचाएंगे डी एट स्क्वायर पर, लेकिन ऐसा करने के बाद यहाँ Harikrishna का वो ब्लंडर साबित हुआ क्योंकि knight E four forking queen and rook, और इस फॉक के साथ ही यहाँ Harikrishna Pentala ने रिजाइन कर दिया। फ्रेंड्स काफी मैं कहूँगा शार्प गेम यहाँ Praggnanandhaa ने खेली है। वे कंप्लीट नाइट अप हो चुके हैं और फॉक एक्सचेंज अप भी हो चुके हैं, तो आगे खेलने बढ़ाने का इस गेम में कोई फायदा है नहीं। वेल फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आप सभी लोगों को भी ये गेम जरूर पसंद आई होगी। तो आप लोग इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल Chess Guru को प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें। आपके कमेंट्स का मुझे बेहद इंतजार रहेगा। Thank you for watching and bye for now.